Hey guys, welcome back to my channel creator Meenakshi. मैं मीनाक्षी और आज मैं आपको कान्हा जी की एक बहुत सुंदर सी कैप बनाना सिखाऊंगी जो कुछ इस प्रकार से दिखती है। तो फ्रेंड्स, देरी न करते हुए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए मैंने ये वाइट कलर की ऊन ली है। आप कोई भी किसी भी कलर की ऊन ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब हम इसमें सबसे पहले एक लूप बनाएंगे। देखिए इस तरह से हम इसे उंगली पर लेंगे और इसके बीच से ऐसे धागा निकाल निकालेंगे और क्रोशिया से इसे ऊपर कर लेंगे इस तरह से। ये नहीं, ये हमारा लूप बन गया। अब हम इसमें दस फंद सॉरी पांच फंदों की एक चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये हो गया पाँच। देखिए इस तरह से ये छोटी सी हमने पांच फंदों की चेन बना ली है। अब आगे क्या करना है, देखिए अब हम अपने क्रोशिया को, जो ये सबसे पहली चेन थी हमारी, ये पहला फंदा सॉरी जो ये पहला फंदा था इसके अंदर डालेंगे ऐसे और ऐसे बाहर निकाल कर इसको स्लिप स्टिच से बंद कर देंगे इस तरह से। देखिए ये हमने एक छोटा सा सर्कल तैयार कर लिया। I hope आप अच्छे से देख पा रहे होंगे इसको। देखिए अब हमें इसके अंदर क्या करना है, डबल क्रोशिया से ये पूरा हमें फील कर देना है। देखिए इस तरह से ये तीन फंदे थे, तीन के हमने दो कर लिए, अब दो का हम एक कर देंगे इस तरह। इसको हम डबल क्रोशिया कहते हैं। इसी तरह से हमें ये पूरा फील कर लेना है इस तरह से। देखिए ऐसे, फिर ऐसे, फिर डाला, फिर निकाला इस तरह से। फिर तीन फंदों के हमने दो फंदे कर लिए, दो के हमने एक कर लिया। इसे खूब अच्छे से भर देंगे चारों साइड से करते हुए। देखिए इस तरह से मैंने इसको पूरा फिल कर दिया है। ये हमारा छोटा सा सर्कल बनकर तैयार हो गया है। अब हमारा जो ये पहला हमने स्टार्टिंग किया था, जहाँ से हम इसके अंदर ऐसे क्रोशिया डालेंगे इस तरह से और इसको बाहर निकालकर स्लिप स्टिच से इसको बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से ये हमने बंद कर दिया। अब फिर से एक बार हमें इसी तरह से इसके चारों साइड, देखिए यहाँ पर यहाँ पर इसके चारों साइड एक बार फिर से डबल क्रोशिया बना लेना है इस तरह से। चलिए तो बनाते हैं, देखिएगा किस तरह से बनेगा। दो चेन बनाइए पहले, एक दो इस तरह से, और फिर ऐसे, फिर इसके अंदर ऐसे डालेंगे।
देखिए ये मैंने इस तरह से बना लिया है और इसी तरह से बनाते बनाते हमें इसको पूरा कंप्लीट कर लेना है। पूरा सर्कल में ऐसे इसको कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से मैंने ये दूसरी लाइन भी कंप्लीट कर ली है। अब हम फिर से यहाँ पर ये जहाँ से हमने स्टिच इसको स्टार्ट किया था वहीं से हमें इसको स्लिप स्टिच से बंद कर देना है। ये देखिए ये हमारी दो लाइन कंप्लीट हो गई हैं। अब हम तीसरी लाइन भी ऐसे ही बनाएंगे। सॉरी, यहाँ पर पहले हम दो चेन बनाएंगे, दो फंदों की, एक दो, इस तरह से, और फिर यहाँ पर ऐसे डालेंगे, वही डबल क्रोशिया करते हुए जाना है हमें। इसी तरह से करते हुए हमें ये टोटल चार लाइनें कंप्लीट कर लेनी है। दो मैंने कर ली है, तीसरी हमने स्टार्ट कर दिया और इसके बाद में एक और लाइन करेंगे। चलिए तो इतना करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये चारों लाइनें कंप्लीट कर ली हैं, एक दो तीन चार, इस तरह से ये चारों लाइनें मैंने कंप्लीट कर ली हैं। अब हमने यहाँ पर इसको बंद भी कर दिया है। अब क्या करना है, देखिए इसको बड़ा करके अब हमें इसे धागे को यहाँ से हटा देना है, काट देना है, यहाँ से कट कर देंगे अच्छे से टाइट करके इसको। देखिए इस तरह से हमारी ये कैप बन गई है। अब हमें आगे क्या करना है, देखिए मैंने ये रेड कलर की ऊन ली है, आप भी अपने मैचिंग के कोई भी ऊन ले सकते हैं, जो भी आपको जिस कलर की आप कैप बना रहे हो उसके साथ मैच करती हो। ये मैंने रेड कलर में ली है। अब हमें जहाँ से हमने इसको बंद किया था वहीं से एक फंदा उठाना है। देखिए इस तरह से हम इसमें डालेंगे क्रोशिया अपना और यहाँ से इसको ऊपर ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको ऊपर ले लिया। ये हमारा एक फंदा बन गया। इसके ऊपर हमें दो चेन बनानी है। ये जो हमारा धागा है इसको नीचे दबा के रखेंगे जिससे कि ये उधड़ ना जाए। कई बार क्या होता है कि धागा निकल जाता है, नीचे छूट जाता है और फिर वो उधड़ जाता है, तो इसे हम नीचे दबा के रखेंगे। इसके साथ ही हम इसको बुन देंगे। देखिए इसके ऊपर दो चेन बनाएंगे, एक और दो। ये हमने दो फंदों की चेन बना ली जैसे हमने हमेशा बनाते थे। अब क्या करना है, हमें हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाना है। जितनी भी हमने ये चेन बनाई है पूरे सर्कल में, देखिए पूरे सर्कल में जितनी भी ये चेन है हर चेन में हमें दो दो डबल क्रोशिया बनाते चले जाना है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से इसके चारों साइड ये रेड कलर से डबल क्रोशिया बना दिया है इस तरह से, और ये इस तरह से हो गई है। देखिए I hope आज आप अच्छे से देख पा रहे होंगे और मेरे बताने का मेथड आपको समझ आ रहा होगा। देखिए अब हम क्या करेंगे कि अब ये जो धागा है इसको हम कट कर देंगे उसी तरह से टाइटली बंद करके।
देखिए इसको अच्छे से टाइटली हम बंद कर देंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से ये हमारी कैप तैयार है। अब हमें क्या करना है, अब मैंने ये मोती लिए हैं, देखिए ये मोती लिए हैं। तो देखिए जो मैंने ये मोती लिए हैं, हमें इन मोती को अपनी इस कैप पर लगाना है। कैसे लगाना है देखिए, ये मैंने सुई में धागा डाल लिया और इस तरह से ये निकाल लिया धागा। फिर हमने एक मोती लिया इस तरह से और यहाँ पर इसको अच्छे से टच कर दिया। फिर थोड़ी दूरी पर अपनी सुई को इस तरह से निकाल लिया। देखिए ये लग गया। अब हमें एक और मोती लेना है इस तरह से, फिर से मोती लेंगे और इस तरह से पूरी कैप पर, पूरे इस गोलाई में इसी तरह से थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये मोती लगा देंगे। चलिए तो लगा लेते हैं पहले, फिर आपको दिखाते हैं। देखिए ये मोती मैंने इसके चारों साइड लगा लिए हैं इस तरह से। ये बिल्कुल एकदम न्यू लुक आ गया है। अब हमें यहाँ पर एक पॉम पॉम या फुंदला बन कह सकते हैं आप उसको, जो भी आपकी लैंग्वेज में कह सकते हैं कहते होंगे, वो हम बनाकर लगाएंगे। इसके लिए मैंने ये रेड ऊन ली है। देखिए कैसे बनाएंगे हम इसको। इस ऊन को हम इस तरह से ऐसे अपनी उंगलियों पर लपेट लेंगे खूब अच्छे से। ये देखिए इस तरह से मैंने ये लपेट लिया है। अब क्या करना है हमें, अब हमें इसको कट कर लेना है इस तरह से। ये कट कर लिया और इसके बीच से इसको इस तरह से निकाल लिया। यहाँ पर हमें एक गांठ लगा देनी है जिससे ये खुले ना। अब हम यहाँ से इसको ओपन कर देंगे।
इस तरह से ये हमने खोल दिया। अब जितना भी हमारी कैप पर हमें लगाना है उतना इसको कट कर लेंगे। इस तरह से ये कट कर दिया। अब हमें यहाँ पर इसको सुई धागे की हेल्प से इसको ज्वाइन कर देना है। ये देखिए, इस तरह से ये बनकर तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं, बड़ी प्यारी सी सुंदर सी कैप बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, ये कैप बनकर तैयार है। मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है और आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैप कैसी लगी। और आपको अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आगे भी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए keep creating and keep smiling.